नमस्कार दोस्तों, technical side चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मेरा नाम है सनी और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको व्हाट्सएप में sound nahi aa raha, आवाज़ नहीं आ रहा, व्हाट्सएप में आप कॉल करते हो, वीडियो कॉल करते हो तो उन सब में आवाज़ नहीं आ रहा, कुछ दिक्कत आ रही है, तो आज की इस वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा आप उससे कैसे दूर कर सकते हो। तो मेरा नाम है सनी और आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और नोटिफिकेशन को ऑल कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उन सबके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पे मिल जाएगी, जैसे मैं यूट्यूब में कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा। तो देखिए दो तरीके से, सबसे पहले अगर ये सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो वो तो चलो आपको फ़ोन से आप खुद भी ठीक कर लोगे, लेकिन अगर ये हार्डवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, मतलब स्पीकर ख़राब हो गया, पानी चला गया या फ़ोन टूट गया, बॉडी डैमेज हो गई, तो उस केसेस में क्या होगा, आपको फ़ोन को ले जाकर मोबाइल के रिपेयरिंग शॉप में आपको सही कराना होगा। लेकिन अगर ये कोई सॉफ्टवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको फ़ोन की सेटिंग वाले ऑप्शन में आ जाना है, ठीक है। यहाँ पे आने के बाद आपको सर्च ऑप्शन में सर्च कर लेना आपको रीसेट। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे टाइप कर देना है रीसेट। रीसेट टाइप करके जो ऑप्शन आएगा इसमें आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो रीसेट का ऑप्शन सबसे नीचे आ रहा है आपको इसमें एक बार टैप कर लेना है। यहाँ पे टैप करने के बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा सबसे नीचे, रीसेट ऑल सेटिंग, ठीक है। तो इसका मैं आपको रीसेट जो आपको करने कह रहा हूँ इससे आप डरना मत, आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा। बस कुछ सेटिंग ऐसी होती है जो मतलब गलत तरीके से ऑन हो जाती है और बाद में हमें दिक्कत करती है किसी किसी चीज़ों में। तो इसको रीसेट ऑल सेटिंग्स में क्लिक कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए क्लियर वे में लिखा हुआ है, this will reset all the settings on your phone except security settings, language settings, accounts, personal data, settings for download apps. यानी कि ये जो सारी चीज़ें हैं ये कोई भी आपका रीसेट नहीं होगा, आपको डरने की जरूरत नहीं है, आप फ़ोन को रीसेट कर सकते हैं। कुछ सेटिंग्स आपकी रीसेट हो जाएगी जिसकी मदद से आपको जो व्हाट्सएप में sound nahi aa raha, आवाज़ नहीं आ रहा, कॉल करने पे, वीडियो कॉल करने पे, तो वो सारी चीज़ें दूर हो जाएंगी। तो यहाँ पे रीसेट में एक बार क्लिक कर देना और फ़ोन को दोबारा से रीसेट कर लेना, ठीक है। रीसेट करने से क्या होगा कि आपकी फ़ोन की सेटिंग नए तरीके से ऑन हो जाएगी। उसके बाद जब भी आप व्हाट्सएप में चैट करोगे या कॉल करोगे, वीडियो कॉल करोगे, तो आपको उसमें अच्छे से साउंड सुनाई देगा, आवाज़ आएगा, ये कोई दिक्कत नहीं आएगी। दूसरा, अगर ये कोई हार्डवेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है या कि फ़ोन के स्पीकर में पानी चला गया, ठीक है, या फ़ोन डैमेज हो गया, टूट गया, कुछ भी दिक्कत ऐसी आती है, आवाज़ नहीं आ रहा स्पीकर से, तो उस केसेस में क्या होगा, आपको फ़ोन को हार्ड मोबाइल के शॉप में ले जाना है और फ़ोन को ठीक कराना है, तभी जाके आपका ये स्पीकर का प्रॉब्लम दूर होगा। तो I hope video आपको कुछ पसंद आया होगा, वीडियो से कुछ भी आपको सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक कर देना और इस तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।